हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ fastfood recipe. तो आज हम अपने kitchen में बनाने हैं chowmein की recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है। ठेले रेस्टोरेंट से भी स्वादिष्ट हम chowmein अपने घर पे बना के तैयार करने वाले हैं। तो आप भी इस recipe को एक बार इस तरह से ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आप एक बार इस तरह से chowmein घर पर बनाकर खाएंगे ना तो बाहर chowmein खाना छोड़ देंगे। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले हमें गैस पे रखना है एक बर्तन और उसमें हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर डाल दिया है पानी। पानी डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच ऑयल, आधा चम्मच के करीब डाल देंगे नमक। इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद अब इसमें हम इसको कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स, ताकि तेल जो है पूरे पानी में अच्छी तरह से मिल जाए। इसके बाद अब हमें chowmein इसमें डाल देना है। आप कोई भी chowmein ले सकते हैं। chowmein डालने के बाद अब हमें इसे क्या करना है, पानियों में इस तरह से डुबा देना है। तो पानी थोड़ा ज़्यादा रखना है। जब तक chowmein हमारा बॉईल हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे, सारी सब्जियों को कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने प्याज, गाजर, शिमला मिर्च, टमाटर और पत्ता गोभी ले रखा है। तो प्याज को हमें इस तरह से काटना है। इससे क्या होगा कि इसकी सारी परतें एकदम अलग अलग हो जाती हैं। तो चलिए हम यहाँ पर सारी सब्जियों को कट कर लेते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यहाँ पर हमें जो सब्जियों को एकदम बारीक बारीक नहीं काटना, इस तरह से हम लंबे लंबे स्लाइस करेंगे। ये देखिए पतले पतले। ये क्या होता है, इस तरह से जब हम सब्जियों को कट करते हैं ना तो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। और पत्ता गोभी को भी हम इसी तरह से कट ले कट कर, कर लेंगे। इसे भी हमें एकदम बारीक नहीं करना है। ऐसे क्या होता है, सब्जियां जो है ना जब chowmein में दिखती है ना तो बहुत अच्छा लगता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने सारी सब्जियों को कट कर लिया है। अब हम चलते हैं chowmein की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि chowmein जो है हमारी बहुत ही अच्छी तरह से बॉईल हो गई है। इसको एक chowmein उठा के आप उसको टच करके देखिए तो chowmein मतलब कि हमारा यहाँ पर एकदम पक गया है। अब इसे हमें क्या करना है, इस तरह से एक छन्नी वाले बर्तन से निकाल देना है। अब वापस से हम उसी कढ़ाई में डाल दिए हैं तेल डेढ़ चम्मच के करीब। उसके बाद जब तेल गर्म हो गया तो यहाँ पर हमने हरी मिर्च, अदरक और लहसुन बारीक बारीक कटे हुए इसमें डाल दिए हैं। जब इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा इसके बाद हम यहाँ पर सारी सब्जियाँ ऐड कर देंगे। और आँच को हमें हाई फ्लेम पे ही रखना है। यहाँ पर हमने सारी सब्जियाँ डाल दी। अब इसको हम इसी तरह से हाई फ्लेम पे ही एक से दो मिनट तक भुनेंगे। आँच को हमें हल्की नहीं करनी है। तो यहाँ पर मैंने टमाटर को ही डाल दिया है। टमाटर डालने के बाद अब यहाँ पर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम ऐड करेंगे यहाँ पर सारे सॉस। तो यहाँ पर मैंने soya sauce, red chilli sauce एक चम्मच, एक चम्मच हमने ग्रीन चिल्ली सॉस डाल दिया है, एक से डेढ़ चम्मच के करीब विनेगर और एक चम्मच हमने डाल दिया है यहाँ पर टमाटो केचप। अब इन सब सॉस को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये देखिए सॉस भी हमारे अच्छी तरह से पक गए हैं। तो अब यहाँ पर हम डाल देंगे chowmein. Chowmein डालने के बाद अब इन सब चीज़ों को खूब अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। आँच को यहाँ पर हम थोड़ा सा हल्की कर लेंगे, नहीं तो क्या हुआ कि chowmein कढ़ाई में चिपकने लगेगा और सारी चीज़ों में अच्छी तरह से मिक्स नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर जब हम chowmein को मिक्स कर लेंगे उसके बाद आँच को जो है हाई फ्लेम पे कर लेंगे। तो यहाँ पर खूब अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे कि chowmein में चारों तरफ सारी सब्जियाँ और सॉस खूब अच्छी तरह से लग जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी हमारी जो है chowmein बनके रेडी हो गई है कुछ इस तरह से। ये देखिए। तो आप भी इस recipe को एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइए अपने घर में। 10 मिनट के अंदर बनके रेडी हो जाता है और सबको बहुत पसंद भी आता है। तो यहाँ पर सुपर डुपर टेस्टी हमारी जो fastfood recipe chowmein बन के रेडी हो गया है। आप इसको देख सकते हैं कि इसमें मैंने सारी सब्जियाँ ऐड कर रखी है। अगर आप चाहें तो अपने मनपसंद की और भी सारी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। तो हमारे पास इतनी सब्जियाँ थी तो मैंने इन्हीं सबको डाल रखा है। तो chowmein की recipe बनके हो गई है रेडी। तो अब हम चलते हैं इसको सर्व करने के लिए। तो यहाँ पर अब मैं क्या करूँगी कि chowmein को सर्व कर लूँगी। सुपर डुपर डिलीशियस recipe हमारी बनके हो गई है रेडी। खासकर ये recipe बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। तो आप इस recipe को ज़रूर बनाएं और अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर करें कि आपको chowmein की recipe कैसी लगी। तो अगर आपको हमारी ये recipe अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलें। अगर हो सके तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा thank you.